हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो आज मैं आप सभी के लिए एक hair mask, protein hair mask लेकर आई हूँ, जो कि काफ़ी अच्छा है हमारे हेयर्स के लिए। प्रोटीन हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी है, वैसे ही हमारे हेयर्स के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत ही ज़्यादा आपका हेयर लॉस होता है या आपके हेयर्स बहुत ज़्यादा डैमेज है, रूखे हैं, शाइनिंग नहीं करते हैं, बहुत ही ज़्यादा रफ़ है आपके हेयर्स, तो बहुत ही अच्छा ये होम आपके कर्ली हेयर है तो उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है ये। वन टाइम यूज़ में ही आपको नज़र आने लग जाएगा अपने हेयर्स पर, काफ़ी स्मूथ और स्ट्रेट लगेंगे आपके हेयर्स। बहुत ही easy home made hair mask है ये, जो मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। मेरे चैनल पर न्यू है, फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं, चैनल अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बिना स्किप किए वीडियो को आगे तक वॉच करें। तो चलिए देख लेते हैं कैसा हेयर मास्क। तो ये रहा हमारा बहुत ही ज़्यादा क्रीमी सा प्रोटीन हेयर मास्क। जैसे कि प्रोटीन मैंने आप सभी से कहा है, जैसे हमारे बॉडी के लिए ज़रूरी होता है, उतना ही हमारे हेयर्स के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है। तो हमारे जो हेयर्स की जितनी भी प्रॉब्लम है, ये वन पैक से ही मतलब आपको रिज़ल्ट पता चल जाएंगे। टाइम यूज़ में आपको इसके जो है ना रिज़ल्ट, जो भी फ़ायदे हैं पता चल जाएंगे। आपके हेयर्स काफ़ी स्मूथ लगेंगे, शाइन करेंगे, फ्रीजीनेस थोड़ी यानी कम हो जाएंगी हेयर्स की। तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है ये हेयर मास्क। चलिए अब किचन में चलते हैं, इसे बनाना कैसे है ये भी देख लेते हैं। बहुत ही ईजी और सिंपल मेथड से मैंने इसे बनाया है और काफ़ी ज़्यादा यानी हंड्रेड परसेंट इसका रिज़ल्ट है। पहले हम ले लेंगे खाली बाउल, और बाउल आप कोशिश करें या तो आप इसे मतलब ग्लास का ले या इस तरह से फाइबर का जो आता है प्लास्टिक, इस तरह से ले, बट स्टील का ना ले। और इसमें हम ऐड करेंगे देसी घी टू टेबल स्पून। आपको सुनने में अजीब लगेगा बट हाँ, देसी घी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारे हेल्थ के लिए, स्किन के लिए, हेयर्स के लिए। तो टू टेबल स्पून हमें ले लेना है देसी घी, और होममेड देसी घी है ये मेरा। इसकी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, अगर आपको इसकी लिंक चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी, तो आप देख सकते हैं। तो इसमें मैंने लॉरियल का जो ऑयल वाला कंडीशनर आता है ना, उसे ऐड कर दिया है। और ये पैक को, ये जो मास्क है, इसे आप अपने हेयर्स की लेंथ मतलब जो लेंथ है उसके अकॉर्डिंग ही बना सकते हैं, कम ज़्यादा। तो यहाँ पर मैं दो कंडीशनर के जो पैकेट है वो ऐड कर रही हूँ इसमें, और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम। तो बहुत ही ज़्यादा यानी बेस्ट है ये वाला जो हेयर मास्क है, जो protinmask है। तो वन टाइम आप यूज़ करेंगे तो आपके हेयर्स जो है आपको इसका जो मतलब फ़ायदा है वो बता देंगे, रिज़ल्ट बता देंगे आपको वॉश करने के बाद। अगर आपके बहुत ही ज़्यादा डैमेज फ्रीजी हेयर है, बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, बाल रफ़ है, तो आप ज़रूर इसे अप्लाई करें और इसे वीक में दो बार अप्लाई करें, तो बहुत ही अच्छी हेल्थ हो जाएंगी आपके हेयर्स की। तो ये देखिए मैंने दो पैकेट इसमें ऐड कर दिया है कंडीशनर के, और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और काफ़ी ज़्यादा मतलब आपके जो हेयर्स है ना स्ट्रेट भी लगेंगे इस जो प्रोटीन पैक से, ये जो protinmask है ना, इससे वन टाइम में ही। तो इसमें मैंने बिल्कुल ठंडा मतलब फ्रीज से निकाला हुआ जो दूध है ना, मिल्क, उसे थ्री टेबल स्पून ऐड किया है इसमें, और अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम।
और इसमें हम ऐड करेंगे हाफ़ कटोरी के लगभग कर्ड, दही ऐड करना है इसमें। और दही भी आपने जो बालों की मतलब जो लेंथ है उसके अकॉर्डिंग ही मतलब ऐड करें। तो मैं उसके अकॉर्डिंग ही ऐड कर रही हूँ इसमें दही कर्ड। और इसे अच्छी तरह से हम बिल्कुल फेंटेंगे, मिक्स करेंगे कि इसका अच्छे से मतलब एक क्रीमी टेक्सचर आ जाए। फिर हम इसे अपने हेयर्स पर अप्लाई करेंगे। हेयर्स के मतलब आधा इंच छोड़कर इसे अप्लाई करना है हमें। हेयर्स की मतलब जड़ों को छोड़कर हमें इस हेयर मास्क को लगाना है, protinmask को, क्योंकि आधा इंच का आप गैप दे दीजिए जड़ों से। और फिर इसके बाद रूट, जो हमारी रूट्स होती है वहाँ तक के अच्छे से अप्लाई करें इस मतलब protinmask को। और इसे मतलब 30 से 35 मिनट आप अपने हेयर्स पे लगा रहने दें। उसके बाद में आप शैम्पू से बाल धो लीजिए। से 35 मिनट के बाद हमें धो लेना है, कोई कंडीशनर की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप शैम्पू लगा के ही अपने बालों को धो लीजिए। गजब का आपके बालों में फ़र्क दिखेगा आपको। बहुत ही ज़बरदस्त ये प्रोटीन हेयर मास्क है। उम्मीद करती हूँ आप सभी को आज का ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें, न्यू है तो सब्सक्राइब करें। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट video में। अल्लाह हाफिज़।